सत्ता में बात अडानी समू की जिस पर एक बार फिर से आरूपों का बंप हूटा है और इसका असर ये हुआ कि आज अडानी के शेरों में भारी गिरावट आई अमेरी की कंपनी हिंडनबर्ग रिसर्च के जटके से उबनने की कोशिश में बहुत हद तक काम्याब हो चुके अडानी ग्रूप पर अब एक नया आरोब लगा है जिसके बाद आज अडानी ग्रूप की कंपनीयों के शेर करीब धाई फीसली तक गिर गए जनवरी फरवरी में हुए हिंडनबर्ग कार्ड के बाद ये सबसे बड़ी गिरावट है एक विदेशी संस्था एगनोइस्ट क्राइम एंड करॉप्शन रिपोर्टिंग प्रोजेक्ट यानी OCCRP इस संस्था ने ये दावा किया कि अडानी ग्रूप के निवेश को ने गुप चुप तरीके से खुद अपने शेरों को खरीद कर बादार में लाकों डॉलर का निवेश किया ये सेवी के नियमों के खिलाफ है OCCRP ने अपनी रिपोर्ट में तीन बड़ी बाते कहीं पहली बात अडानी ग्रूप फैमली पार्टनर्स ने अपने ही ग्रूप के शेरों को खरीदने के लिए करोड़ों रुपे निवेश किये दूसरी बात निवेश मौरिशस में ऐसे फंड के जरिये किये गए जिसके बारे में कोई खास जानकारी नहीं है तीसरी बात अडानी ग्रूप के कंपनियों ने साल 2013 से 2018 तक गुप चुप तरीके से अपने ही शेरों को खरीदा था इसके लावा OCCRP ने एक रिपोर्ट में दो करीबियों का जिक्र भी किया है कई टेक्स हेवन देशों के फाईलों और अडानी ग्रूप के आंत्रिक इमेल का हवाला देते हुए OCCRP ने अपने आरोप लगाए कि उसकी जाच में कम से कम दो मामले सामने आए है जहां रहस्मई निवेशकों ने गुम नाम फंड्स के जरीए अडानी के शेर खरीदे और बेचे OCCRP ने ऐसे निवेशकों के नाम भी दिये ये नाम है नासर अली शाबान एहली और चैंग चूंग लिंग रिपोर्ट में दावा किया गए कि अडानी परिवार के साथ निवेशक नासर अहली और चैंग चूंग लिंग के लंबे समय से वेपारिक रिष्टे है गौतम अडानी के बड़े भाई विनोद अडानी के ग्रूप की कंपनियों में ये लोग डारेक्टर और शेयर होल्डर भी रह चुके है इन आरोपों से सियासी और कॉर्परेट पारा हाई हो गया है शेयर बाजार में जटके लगने शुरू हो गए और राज्यतिक बयान बम की तरह बरसने लगे विदेशी संस्था OCCRP के इन आरोपों पर अडानी ग्रूप ने सफाई दी लेकिन ये सफाई शेयरों में गिरावट को रोक नहीं पाई अडानी ग्रूप ने OCCRP के आरोपों पर जो बयान जारी किया उसमें कहा गया है कि हम इन रिसाइकल्ड आरोपों को खारच करते हैं ये नियूज रिपोर्ट हिंडनबर्ग रिपोर्ट को फिर से हवा देने के लिए सोरोस दोरा घोशित पोशित विदेशी मीडिया के एक वर्क योर से जान बूच कर प्रकाशित की गई है OCCRP ने जो आरोप लगाए हैं वो एक दशक पुराने मामले से जुड़े हैं जो मार्च 2023 में बंद हो चुका है तब सुप्रिम कोट ने इस मामले में हमारे पक्ष में फैसला सुनाया था ऐसी कोशिशों का मकसर हमारी कमपनियों के शेरों को गिरा कर मुनाफ़ा कमाना है सुप्रिम कोट और मार्किट रेगुलेटर से भी इन मामलों की जाच कर रहे हैं इसलिए प्रक्रिया का सम्मान करना ज़रूरी है। हमें कानून की प्रक्रिया पर पूरा भरुसा है। इन न्यूज रिपोर्ट्स की टाइमिंग, संदिग्ध और दुर्भावना पून है। हमें रिपोर्ट्स को पूरी तरीके से खारिच करते हैं। हाला कि इस सफाई के बाद Aadani Samhu की कई कंपट्नियों के शेयर गिरे Aadani Green Energy के शेयर 3.7-6 फीज़ दी गिरे Aadani Power के 1.9-2 फीज़ दी Aadani Enterprises के 3.5-1 फीज़ दी Aadani Ports के 3.1 अाट फीज़ दी Aadani Total Gas के 2.24 फीज़ दी Aadani Transmission के 3.5-3 फीज़ दी अडानी विलमर के 2.70 फीजदी, अम्बुजा सीमेंट्स के 3.66 फीजदी और NGTV के शेर 1.92 फीजदी गिरे सिर्फ ACC ही ऐसा रहा जिसके शेर 0.73 फीजदी बढ़े हैं यानि 10 में सिर्फ एक कंपनी का शेर चड़ा, बाकी कंपनियों के शेर गिर गए अडानी ग्रूप पर लगे इन आरूपों और शेर मार्किट से लगे जटके के बाद कॉंग्रेस सांसद राहूल गांधी ने सरकार पर हमला किया और अडानी को बचाने का आरूप लगाया इसके लिए उन्होंने खास तोर पर आज एक प्रेस कांफरेंस की राहूल गांधी की बाते भी अब आप सुन लीज़े सबसे पहले सवाल उठता है ये जो पैसा यूज किया जा रहा है ये किसका है ये अदानी जी का है या ये किसी और का है अदानी जी हैं वो हिंदुस्तान के कोई भी आसेट को खरीच सकते हैं चाहिए वो धारावी हो मुंबई एरपोर्ट हो सिमेंट कंपनी हो डिफेंस कंपनी हो ये कह रहे हैं कि इनके पास डॉक्यूमेंट्स हैं इनके पास इमेल्स हैं वन बिलियन डॉलर्स यहां से गया है और वापिस आया है उसके माधियम से शेर प्राइस बढ़ाई गई है सिर्फ एक व्यक्ति को प्रधान मंत्री इस प्रकार से क्यों प्रोटेक्ट कर रहे हैं और एक व्यक्ति हिंुस्तान के सब ऐसेट खरीद रहा है और क्लिरली उस व्यक्ति ने कुछ गलत तो किया है ये प्राइमिनिस्टर शुद कम क्लीन प्राइमिनस्टर शुद से येस आइणाउंस जेपी सी आइन। अन्वेस्टिगेशन इंटू मिस्टर अदानी और गांदि का हमला काफि तीखा था।apo बजटसत में अदानी मुद्द्दे की जेपिसी जांच की मांग लेकर विपक्ष ने कई दिनों तक सदन भी नहीं चलने दिया था लेकिन इंडिया गड़ बंधन के बड़े नेता शरत पवार ने जेपीसी जाच को गैर जरूरी कह दिया था तब ये माना जा रहा था कि अडानी के बुद्धे पर विपक्ष में एकता नहीं है हाला कि आज विपक्ष के बाकी नेताओं ने अडानी ग्रूप पर लगे आरोपों को हत्यार बना कर सरकार को घेड़ने में कोई कोरकसर नहीं छोड़ी एक प्रधार मंत्री के चहीते दोस्त प्रधार मंत्री के पसंदीदा उज्योग पती पुन्जी पती अगर उन्हें कुछ गलत लग रहा है और कुछ गलत हुआ है उनका हक है आवाज उठाना तो वो कर रहे हैं उन्हें करने दीजिए एजिंसीज हैं जो इंस्टिटूशन्स हैं जो डील करती हैं ऐसे आरोपो को वो अपना काम करेंगे अडानी समुह के कामकाज हैं वो संदेहास्पद हैं उनके जो बिजनेस डील्स हैं बिजनेस रांजेक्शन हैं उसमें बहुत सारे सवाल पिटते हैं और इसकी एक बहुत साप सुत्री जाच होनी चाहिए कुछ ताकते ऐसी है जो और सोरोस जैसे लोग ऐसे बहुत सारी ताकते और दुनिया में जो एक बहुत मजबूत देश जो मजबूत बन रहा है एक सौफ्ट नेशन होता था एक स्ट्रॉंग नेशन की तरह जो भारत उभर का आया है तो कई लोगों को आखों में खटकता है ये में जरू कैसे हैं के ज़्यादा दाम दिखाए मनी लॉंडरिंग और अकाउंटिंग फ्रॉट किया शेयर की कीमत 85 फीस दी ज़्यादा दिखाई अडानी ग्रूप पर हैसियत से ज़्यादा कर्ज है शेल कंपनियों के जरिये निवेश कराए इन आरोपों के बाद सुप्रिम कोट की निगरा अबी सुनवाई के अगली तारीक ते नहीं है उससे पहले कल OCCRP ने एक और आरोप लगा दिया वैसे अडानी ग्रूप पर आरोप लगाने वाली संस्था और्गनाइस क्राइम एंड करॉप्शन रिपोर्टिंग प्रोजेक्ट यानि OCCRP खुद को खोजी पत्रकारों का एक ग्लोबल नेटवर्क बताता है OCCRP के स्थापना साल 2006 में हुई थी OCCRP का गठन एशिया यूरोप अफरीका और लैटिन अमेरिका में पहले 24 गैर लापकारी जांच केंडरों ने किया है अमेरिकी अरब पती इन्वेस्टर जॉर्ज सोरोस और रॉक फेलर ब्रदर्स OCCRP को फंड करते हैं 2009 से OCCRP की रिपोर्ट्स के कारण 398 आधिकारिक जांचे हुई 621 लोगों की गरफतारियां हुई 131 इस्तीफे हुए और 10 अरब डॉलर यानी 82,700 करोड उपे से ज़ादा के जुर्माने हुए या फिर पैसा जब्त हुआ जौट्सोरोस को मोदी सरकार का कट्टर विरोधी मना जाता है वो समय समय पर मोदी सरकार के आलोशना करते रहते हैं ऐसे में उनकी फंडिंग से चलने वाली संस्था की रिपोर्ट पर कई लोग सवाल भी उठा रहे हैं इस तरीके की बाते भी कही जा रही हैं कि भारतिय बाजार को अलस्थिर करने के मकसद से जौट सोरोस दौरा फंडेट संस्था ऐसी रिपोर्ट जारी कर रही हैं। वो भी तब जब पहले से ही सुप्रिम कोर्ट की निगरानी में इस पूरे मामले की गहन जान चल रही है।